सब्सक्राइब कीजिए मेरे youtube channel को और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि वीडियो अपलोड होती ही इसकी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिल सके। नमस्कार, रितु's किचन कॉर्नर में आपका स्वागत है और आज हम बना रहे हैं matar kahalwa. सर्दियों के मौसम में हरी हरी मटरें मार्केट में आती रहती हैं, एकदम ताज़ा और फ्रेश matar. इसका हलवा हम यहाँ तैयार करेंगे। ये देखिए, एकदम खिला हुआ और बहुत ही टेस्टी हलवा हम तैयार करेंगे, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से। और 10 मिनट की रेसिपी है, जल्दी से तैयार हो जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ हम एक कप matar लेते हैं, एकदम ताज़ा matar है। हमने धो के साफ़ करके रख लिया है और मिक्सर जार में पीस लेंगे। अब हम यहाँ एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रख देते हैं। गैस की फ्लेम को ऑन कर दिया है। कढ़ाई जब गर्म हो जाएगी उसके बाद में मैं यहाँ घी ऐड कर देती हूँ। एक बड़े चम्मच हम यहाँ घी ऐड कर देंगे। इस दौरान गैस की फ्लेम को आप कम ही रखें। जब घी अच्छे से पिघल जाएगा तो उसके बाद में हम यहाँ जो matar हमने मिक्सर जार में पीस के रखी थी उन्हें ऐड कर देंगे। सारे के सारे matar जो हमने मिक्सर जार में पीसे हैं उन्हें हमने ऐड कर दिया है। matar को हमें ज़्यादा गहरा या गाढ़ा पेस्ट तैयार नहीं करना है, थोड़ा सा इन्हें दरदरा ही पीसना है। अब मैं यहाँ पर सारा की सारा matar का पेस्ट ऐड कर देती हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं या मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियो अपलोड होती ही इसकी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और प्लीज़ वीडियो को स्किप करके ना देखें, अगर स्किप करके देखेंगे तो आपके स्टेप कुछ भी छूट सकता है और आपकी रेसिपी अच्छी तैयार नहीं होगी, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखें। स्पैचुला से हम इसे अच्छे से चलाएंगे। हमें matar के जो पेस्ट है उसको घी में अच्छे से भूनना है ताकि matar का जो कच्चापन है वह दूर हो जाए। इस तरह से जब घी एकदम से matar में दिखाई देगा तब ये हमारा पेस्ट अच्छे से भुन गया होगा। जब ये अच्छे से भुन गया है उसके बाद में मैं यहाँ दूध ऐड कर देती हूँ। दो कप दूध लिया है। दूध की मात्रा हमने यहाँ डबल रखी है। जितना हमने matar लिया है उसकी डबल मात्रा में हमने यहाँ दूध लिया है। आप दूध की मात्रा कम करके मावा भी इसमें ऐड कर सकते हैं। मीडियम फ्लेम पर हम ये चलाएंगे अच्छे से।
और कंटिन्यूस चलाते रहेंगे। ये देखिए धीरे धीरे ये गाढ़ा हो रहा है। अब इस स्टेज पर मैं चीनी ऐड कर देती हूँ। चीनी की मात्रा हमने कम रखी है। आप अगर मीठा ज़्यादा खाते हैं तो आप इसकी मात्रा बढ़ा सकते हैं। और चीनी पिघलने तक हम इसे अच्छे से चलाते रहेंगे। बीच में से ज़रा भी हमें नहीं छोड़ना है। अगर बीच में इसे छोड़ देते हैं तो ये बहुत ही जल्दी लग जाता है और हलवा जल जाएगा। इसलिए कंटिन्यूस चलाते रहेंगे। बहुत ही जल्दी और दस मिनट के अंदर ये रेसिपी तैयार हो जाती है। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसमें और आसानी से हम इसे बना सकते हैं। अब मैं यहाँ पर कोकोनट पाउडर उसे भी ऐड कर देती हूँ। आप कच्चे नारियल का प्रयोग भी कर सकते हैं और स्पैचुला से इसे कंटिन्यूस चलाते रहेंगे। धीरे धीरे गाढ़ा हो जाएगा। बहुत ही जल्दी झटपट तैयार होने वाली ये sweet है। आप इसे फटाफट कभी भी तैयार कर सकते हैं और ज़्यादा इसमें सामग्री भी नहीं लगती है। घर में जो सामग्री अवेलेबल है उसी से हम इसे तैयार कर सकते हैं और खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी होता है। एक बार आप मेरे बनाए तरीके से इसे ज़रूर बना कर देखें। ये देखिए धीरे धीरे ये गाढ़ा हो गया है। जो इसमें पानी है वो अच्छे से इसमें सूख रहा है। हमें और इसे चलाना है अभी। अभी देखिए और भी गाढ़ा हो गया है और कंटिन्यूस चलाते रहेंगे, ज़रा भी नहीं इसे छोड़ेंगे। और इस दौरान गैस की फ्लेम को हम कम कर देंगे। अगर हाई फ्लेम रहेगी तो ये पैंदे में लग जाएगा। जब इसमें घी ऊपर आ जाएगा तब हमारा हलवा एकदम रेडी हो जाएगा। अभी इसमें और टाइम है। दूध पूरा लगभग सूख चुका है। अब मैं यहाँ पर इलायची पाउडर ऐड कर देती हूँ। इलायची पाउडर हमने यहाँ ऐड कर दिया है। इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आती है, इसलिए आप मिठाई में इसे ज़रूर ऐड करें और ये भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिलाने के बाद में कुछ इस तरह से दिखाई देगा।
अब मैं यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट्स हैं, उन्हें भी ऐड कर देती हूँ। ड्राई फ्रूट्स को हमने थोड़ा मोटा ही इन्हें काटा है और इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे। हलवा एकदम रेडी है। एक से दो मिनट में यह बिल्कुल तैयार हो जाएगा। ये देखिए, इस तरह से यह बिखरा बिखरा और बहुत ही टेस्टी हलवा तैयार हुआ है। यह रेसिपी बहुत ही टेस्टी लगती है और एक बार आप मेरे बनाए तरीके से ज़रूर बना कर देखें। चलिए अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। हलवा रेडी है। एक बार आप अगर इसे बनाकर देखेंगे तो बार बार यही रेसिपी बनाना पसंद करेंगे, क्योंकि ये रेसिपी बहुत ही जल्दी और झटपट तैयार हो जाती है। ज़्यादा सामग्रियों का भी इसमें यूज़ नहीं हुआ है। घर में जो सामान है उसे हम इसे आसानी से तैयार कर सकते हैं और मात्र दस मिनट के अंदर यह तैयार हुई है, ज़्यादा समय इसमें नहीं लगा है। तो एक बार आप मेरे बनाए तरीके से इसे ज़रूर बना कर देखें और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वो भी एकदम फ्री में। वीडियो को पूरा देखें और वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।